हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों आप सबको पता ही है कि IPO सीज़न किस तरीके से अभी चल रहा है। अभी काफ़ी धमाकेदार आईपीओज आपको पता है क्लोज हुए हैं, जिसमें Tata technologies, Flair, Gandhar oil, IREDA, ये चार ऐसे आईपीओज थे जिन्होंने IPO का माहौल बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं बढ़िया कर दिया। दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो चार ही IPO थे, अब और भी बहुत सारे IPO जो है वो डेफिनेटली इन लाइन है और जो ओपन हो सकते हैं। इसमें से हम दो ऐसे आईपीओ के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि वो ओपन होते हुए देखने को मिलेंगे नेक्स्ट वीक के अंदर, उनकी डेट्स रिलीज़ हो सकती है और हो सकता है कि अगले हफ्ते से वो ओपन भी हो जाए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे दो आईपीओस के बारे में, तो वीडियो को देखिएगा पूरा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों पहली कंपनी जो अपना IPO लेकर आ सकती है अगले हफ्ते वो है Allied Blenders एंड डिस्टिलर्स। जी हाँ, Allied Blenders एंड डिस्टिलर्स का IPO ओपन हो सकता है। काफ़ी समय से दोस्तों ये IPO हम कह सकते हैं कि इन लाइन है और अब ऐसा लग रहा है कि कंपनी बहुत जल्द इसकी आरएचपी फाइल कर सकती है एंड डेफिनेटली IPO ओपन हो सकता है। दोस्तों कंपनी क्या करती है हम ये जान लेते हैं। तो दोस्तों Allied Blenders 2008 में स्टार्ट हुई थी और दोस्तों ये एक इंडियन मेड लिकर कंपनी है, Indian made foreign liquor company है जो आ, मतलब नो डाउट दोस्तों कंपनी एक लिकर कंपनी है और इसके पास चार ऐसे Indian made foreign liquor categories है जिसमें विस्की, ब्रांडी, रम और vodka company basically sell out करती है। इन एडिशन दोस्तों ये पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी सेल करते हैं जिसमें Officer's Choice, Officer's Choice Blue and Sterling Reserve brand, इस तरीके दोस्तों कंपनी के तीन ब्रांड है जिसके अंडर ये अपना पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी आपको बेचते हुए नजर आते हैं। कंपनी दोस्तों 1988 में हम कह सकते हैं मास प्रीमियम विस्की मार्केट में एंटर की थी और ये one of the most selling whisky brands थी in the world in terms of annual sales from 2016 to 2019। तो नो डाउट हम कह सकते हैं कि कंपनी जो है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रही है और अब अपना IPO लेकर कंपनी आती हुई नज़र आने वाली है। कंपनी दोस्तों एज ऑफ दिसंबर 31 2021 कंपनी के प्रोडक्ट्स जो है वो ऑलमोस्ट 22 इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर सप्लाई होते हैं, जिसमें Middle East, North and South America, फिर अफ्रीका, एशिया और यूरोप के अंदर भी कंपनी का जो प्रेजेंस है आपको देखने को मिल जाता है। कंपनी के पास ऑलमोस्ट दोस्तों जो एक डिस्टिलरी और कंपनी जो ऑपरेट करती है, जो ओन करती है, वो है रंग रंगापुर तेलंगाना में, जो ऑलमोस्ट 74.95 एकर्स में फैला हुआ है और ऑलमोस्ट 25,000 स्क्वायर मीटर्स का है। इसमें कंपनी ने अपना इन हाउस डिस्टिलेशन कैपेसिटी बिठा रखा है ऑफ एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल और इसके जो की मटेरियल्स है वो कंपनी बेसिकली सेल आउट करती हुई नजर आती है उसके बाद। और ऑलमोस्ट कंपनी की जो एक्सटेंसिव बॉटलिंग कैपेसिटी है वो अपने आप में काफ़ी बढ़िया है। बाकी ये ज़रूर है कि कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा तो अभी अवेलेबल नहीं है, बट जो फाइनेंशियल्स है वो आप देख सकते हैं, जिसमें रेवेन्यू कंपनी का 6397 करोड़ का था, लेकिन मुनाफा 2.51 करोड़ का था। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग फिगर है क्योंकि बहुत सारे फिगर हमारे पास अवेलेबल नहीं है और ये ज़रूर है कि वो कोविड का पीरियड था तो वो भी एक फैक्टर था जो I think play कर सकता है, बट नो डाउट अभी जब सारी इन्फॉर्मेशन निकल के आएगी तो वो आपको बताऊँगा। बाकी इस IPO का जो साइज़ है वो पूरा 2000 करोड़ का है, जिसमें से 1000 करोड़ का फ्रेश इशू है और 1000 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। और याद रखिएगा लिस्टिंग दोनों एक्सचेंजेस पर होगी। इसमें 50 परसेंट रिजर्वेशन क्यू आई बीज़ के लिए है, 35 परसेंट रिटेलर्स के लिए और 15 परसेंट एच एन आईज़ के लिए है। इसका मतलब ये ज़रूर है कि 35 परसेंट रिटेलर के लिए रखा गया है, ऑलमोस्ट 2000 करोड़ का 35 परसेंट जो है वो रिटेलर्स के लिए याद रखिएगा रिजर्व करा गया है और 15 परसेंट एच एन आईज़ के लिए रिजर्व किया गया है। तो नो डाउट देखते हैं यही है कि किस प्रकार से दोस्तों कंपनी के प्राइस बैंड निकल के आता है। नो डाउट वैल्यूएशन बहुत इंपॉर्टेंट है because जो अदर लिकर कंपनीज बाज़ार में है उसके हिसाब से अगर कंपनी सही वैल्यूएशन पे लेके आ गई तो ये भी अपने आप में एक बहुत धमाकेदार IPO हो सकता है because company no doubt काफ़ी फेमस है। अगली दोस्तों जो कंपनी के बारे में हम बात करते हैं जो अपना IPO लेके आ सकता है और जिसको सब ऑलमोस्ट जानते होंगे, हो सकता है कि Allied Blenders को तो आप ना जाने, लेकिन दूसरी कंपनी को डेफिनेटली सब लोग जानते हैं। जो अगली कंपनी है दोस्तों वो है DOMS. DOMS का आपने सुना होगा, पेंसिल्स कंपनी क्रिएट करती है और लगातार मैं ये देख रहा हूँ कि पेन पेंसिल से रिलेटेड कंपनी जो है वो लगातार अब अपना IPO लेकर आ रही है। जैसे आपको पता ही है कि अभी फ्लेयर का IPO आया था, उससे पहले सेलो का IPO आया था। ज़रूर देखिए सेलो एग्जैक्टली काम नहीं कर रही थी पेन को, लेकिन पेन्स बना रही थी अभी। बट DOMS का IPO आपको आता हुआ नज़र आ सकता है इसी आ, इस हफ्ते, अगले हफ्ते या फिर उसका अगला हफ्ता बेसिकली IPO ओपन हो सकता है। DOMS इंडस्ट्रीज़ का IPO मतलब एक स्टेशनरी और आर्ट प्रोडक्ट कंपनी जो अपना IPO लेकर आएगी। अब कंपनी बेसिकली काम क्या करती है, कंपनी डिज़ाइन, डेवलप, मैन्युफैक्चर करती है और सेल करती है देयर फ्लैगशिप ब्रांड के अंदर जो DOMS है। जैसे मैंने कहा कंपनी का पेंसिल क्रिएशन का है, डेफिनेटली पेन्स भी क्रिएट करती है। कंपनी ने almost twenty nine held company had twenty nine percent and thirty percent market share respectively, मतलब कंपनी का जो मार्केट शेयर है वो तीस परसेंट तक का आपको देखने को मिला है एंड कंपनी का प्रेजेंस ऑलमोस्ट फोर्टी कंट्रीज़ के आप, अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें कंपनी देखिए सेवन कैटेगरीज के अंदर बेसिकली काम करती है। पहला है स्कॉलिस्टिक स्टेशनरी, दूसरा है स्कॉलिस्टिक आर्ट मटेरियल्स, फिर paper stationery, kits and combos, office supplies, hobby and craft और आखिरी है फाइन आर्ट प्रोडक्ट्स। तो इस सात कैटेगरीज के अंदर दोस्तों कंपनी आपको काम करती हुई नजर आती है और कंपनी का एक एक्सक्लूसिव टाइप भी है with certain entities of the Fila group for the distribution and marketing of their products in the South Asia. तो नो डाउट एक अच्छी कंपनी आपको IPO आते हुए देखने को मिलेगा इसका। अगर इसकी फाइनेंशियल्स की मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट 78 परसेंट के दर पे बढ़ा, जो पैट है वो 500 परसेंट बढ़ गया। ज़रूर देखिए नंबर्स आपको इतने ज़्यादा बढ़ते हुए नजर क्यों आया, उसके पीछे का रीज़न है क्योंकि दोस्तों कोविड था और उसके बाद अचानक से कंपनी का बिजनेस में बूम आएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। बाकी अगर आप कंपनी के नंबर्स देखेंगे तो 408 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू था दो हज़ार इक्कीस में, जिधर छः करोड़ का कंपनी ने घाटा किया, उसके अगले साल दोस्तों वो सिक्स एटी सिक्स करोड़ का हुआ, सत्रह करोड़ का मुनाफा। एंड then company ने बारह सौ सोलह करोड़ का रेवेन्यू दर्ज किया, ऑलमोस्ट एक सौ दो करोड़ का मुनाफा। तो कंपनी के लगातार अगर आप देखेंगे तो ग्रोथ बढ़िया है, कुछ ज़्यादा कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं है, मात्र सौ करोड़ का है। रिटर्न ऑन इक्विटी 33.54% जो अपने आप में ऑसम है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी 33% का है और डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी सही है। तो अब देखना ये होगा कि कितने पे कंपनी अपना IPO लेकर आती है। IPO का जो साइज़ है जो IPO का साइज़ है वो दोस्तों कंपनी ऑलमोस्ट 1200 करोड़ रुपए रख सकती है, मतलब 1200 करोड़ का ये IPO लेके आ सकती है, ऊपर नीचे हो सकता है। बट फ्रेश इशू जिसमें से साढ़े तीन सौ करोड़ का रहेगा और ऑफर फॉर सेल साढ़े आठ सौ करोड़ का रहेगा, यानी मेजर जो पोर्शन है वो आपको ऑफर फॉर सेल देखने को मिलता है एट हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ का, और फ्रेश इशू जो है वो सिर्फ साढ़े तीन सौ करोड़ का है, यानी कंपनी के पास ज़्यादा पैसा नहीं जाने वाला है। तो ये ज़रूर है कि कंपनी जो ज़्यादा पैसा नहीं जा रहा है उसमें भी जो कंपनी का यूटिलाइजेशन जो कंपनी ने कहा है कि कंपनी एक नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी बनाने वाली है अपनी प्रोडक्शन कैपेबिलिटीज़ के लिए, वो किस तरीके से writing instrument, water colour pens, markers और हाइलाइटर्स के अंदर अपने आप को और ग्रो कर सकती है, इसके लिए कंपनी एक और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी बेसिकली डेवलप करेगी, ऐसा कंपनी के द्वारा कहा गया है। तो उसके लिए कंपनी साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए आपको खर्च करती हुई नजर आएगी। बाकी जो साढ़े आठ सौ करोड़ रुपये है वो कंपनी के जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स है उनके पास आपको जाता हुआ नजर आएगा, बिकॉज वही अपना स्टेक बेच रहे हैं, वो स्टेक से कंपनी उनके पास पैसा जाएगा, कंपनी के पास पैसा नहीं जाएगा। बट नो डाउट एक अच्छी कंपनी है, बट इसमें एक नेगेटिव बात यही है कि सिर्फ दस परसेंट दोस्तों रिजर्वेशन रखा गया है फॉर द रिटेल कैटेगरी, तो ये एक ज़रूर नेगेटिव हम कह सकते हैं। बट क्या कर सकते हैं, जो है seventy five percent Q I Bs के लिए, मतलब दस परसेंट रिटेलर्स के पास है, पंद्रह परसेंट एच एन आईज के पास है, सबसे जो छोटा पोर्शन है वो रिटेलर्स के पास है। उसके पीछे का रीज़न है क्योंकि दोस्तों कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था 2021 के अंदर, फाइनेंशियल ईयर 2021 के अंदर, जो दोस्तों एक प्रॉब्लम बन गया, इसलिए कंपनी को अपना जो रिजर्वेशन है वो सिर्फ टेन परसेंट रखना पड़ा रिटेल कैटेगरी के लिए। तो रिटेलर्स के लिए ज़्यादा जगह नहीं छोड़ी है। बट लेट्स सी कि कितना का दोस्तों यहाँ पे प्राइस बैंड निकल के आता है, बिकॉज लगातार अभी आप देखेंगे कंपनी लिस्ट हो रही है एंड मोटे मोटे रिटर्न्स हम कह सकते हैं मिलते हुए नजर आए। ज़रूर IPO का अलॉटमेंट नहीं आया वो बात अलग है, पर ठीक है, मतलब हम क्या कर सकते हैं। अब लेट्स सी होता क्या है जब ये IPO आएगा। मेजरली देखिए अनाउंसमेंट जो है वो इसकी भी हो सकती है इसी यानी अपकमिंग वीक के अंदर, आ, क्योंकि कंपनी अपनी आरएचपी फाइल कर सकती है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है। लेट्स सी दोस्तों कब कंपनी अपना आरएचपी फाइल करती है। जो खबर है मेरे पास वो ये है कि ये 11 से 13 तारीख के बीच में ओपन हो सकता है, बट अगेन कोई कंफर्मेशन नहीं है कि 11 से 13 तारीख के बीच में ये ओपन हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना। ऐसे ही इंपॉर्टेंट लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिएगा। Thank you friends for watching this video.